हे गाइस, देखो सबसे पहले तो आप सभी लोगों को हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। कल एक बहुत बड़ा दिन है, बहुत बड़ा दिन है और लगभग दिल से सेलिब्रेशन आना चाहिए, बहुत बड़ी चीज़ है। जय हिंद, भारत माता की जय। बहुत अच्छी चीज़ है सर। कल लगभग मैं आपको बोलूँगा सभी लोगों का फेस्टिवल है, केवल एक या दो लोगों का नहीं, सभी लोगों का फेस्टिवल है सर कल, क्योंकि सर ये हमारा देश है, हमारा अपना, इस देश के लिए कुछ भी सर। आइए तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे सर लगभग गिरते बाजार ने लोगों को बहुत मोटा पैसा बना कर दिया, गिरते बाजार ने सर, ठीक है। और यहाँ पर देख सकते हैं कोई बीमार है सर, बीमार हॉस्पिटल में है, आप देख सकते हो कौन है सर, बुल। हम्म तो यहाँ पर सर देख लो, समझने की कोशिश करो सर, जब Market गिर रहा हो और मतलब Market बहुत ज़्यादा बेरिश नज़र आ रहा हो सर, तो आप समझ लो बुल बीमार है। अब इसका फ़ायदा आप उठा लो सर। याद रखिएगा कि सर जब ये होश में आ जाएगा तो सर सबको बेहोश कर देगा, कोई इसके सामने टिक पाएगा? आपके सामने एक सर एक बुल ला दिया जाएगा और क्या आप खड़ा हो पाओगे? नहीं खड़ा हो पाएंगे सर। अगर वहाँ पर मान लेते हैं हज़ारों लोगों को भी रख दिया जाए तो भी सर सभी लोग भीड़ में भागना स्टार्ट कर देंगे, कोई नहीं टिक पाता है सर। तो समझने की कोशिश कीजिए सर, है कि नहीं, कि सर जब चीज़ें अंडर कंट्रोल है तब फ़ायदा उठा लो सर, नहीं तो उसके बाद इसके ठीक होने से पहले निवेश कर लो। समझदार लोग पहले ही आपस में बातचीत कर रहे हैं कि भाई इसको मासूम मत समझो, जब ये ठीक हो जाएगा तो किस कदर भागेगा ना, किस कदर भागेगा ना, दोबारा नहीं मिलने वाला सर, दोबारा नहीं मिलने वाला। तो ये सर मैं आपको बोलूँगा कि ये समझदार लोगों के लिए एक इशारा है। Market जब भी गिरे तो मैं आपको बोलूँगा इतना बड़ा अपॉर्चुनिटी आपको दोबारा कभी नहीं मिल सकता। Market गिरता है तो लोग डर जाते हैं कि सर Market गिर रहा है, Market हाई पे चला जाता है तो लोगों का मानना है कि सर Market तो हाई पे चला गया, तो सर खरीदे कहाँ? सिंपल सी चीज़ है सर, अच्छी चीज़ कहीं भी मिले खरीदिए, और जब बाज़ार और गिर जाए और अच्छी चीज़ आपको मिला है और, और, और गिर गया नीचे तो समझिए और अच्छी खबर है आपके लिए। कभी-कभी सर लगभग अपना रास्ता बदल देना चाहिए। लोग बोलते हैं कि सर पैसा नहीं मिल रहा, Market में प्रॉफिट नहीं मिल रहा है, अच्छा जॉब नहीं मिल रहा है। कहने का मतलब है कि सर देखो, आप भीड़ में चलोगे तो वही चीज़ मिलेगी ना, है कि नहीं सर? अभी मान लेते हैं कि यहाँ पर एक रोटी है सर, एक रोटी है तो सर ये सभी लोगों को एक ही रोटी से खाना पड़ेगा सर, क्योंकि सब भीड़ में जा रहे हैं, सब एक दूसरे को छीनेंगे, जो बचा हुआ रहेगा वही खाएंगे सर। लेकिन अगर एक रोटी यहाँ पर है, आप अकेले जा रहे हो तो सर ये पूरा आपको मिलेगा। समझने की कोशिश कीजिए सर। अभी मान लेते हैं कि सर यहाँ पर दस करोड़ रुपए है, तो दस करोड़ रुपए है तो सर ये सबको डिवाइड करके देना पड़ेगा, क्योंकि, क्योंकि इस रास्ते में तो सबको देना पड़ेगा ना सर। यहाँ अगर दस करोड़ रुपए है तो सबको देना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा सर। वो धमाल मूवी आप लोगों ने देख रखा है ना सर, है कि नहीं है? बच्चा बोलता है दस करोड़ पूरा चाहिए होता है सर, तो क्यों वहाँ पर पूरा चाहिए होता है? आप लोग को याद है आदि मानव, उन लोग भी आदि मानव वो करेक्टर है दोनों का, एक्टिंग करते वो लोग, सब लोग क्या बोलते थे, दस करोड़ सभी को मिलेंगे बराबर करके, दो करोड़ तेरे, दो करोड़ तेरे, एक करोड़ मेरा, तीन करोड़ तेरा, इस तरीके से। तो क्या होता है सर, भीड़ में जाओगे तो आपको आधा आधा करना पड़ेगा, लेकिन सर अकेला जाओगे और यहाँ पर दस करोड़ रुपए हैं तो सर ये टोटल आपका मिलेगा। बात समझने की कोशिश कीजिए सर, इस भीड़ में हो सकता है दस करोड़ अगर मिल भी जाए तो सर दस करोड़ अगर मिल भी जाएंगे तो हो सकता है कि आपके, आपके सर लगभग जो है मैं आपको बोलूँगा हिस्से में दो चार लाख रुपए आएंगे, या हो सकता है कि हज़ारों में भी आए, क्योंकि बहुत ज़्यादा भीड़ रहेगा सर। हो सकता है नोट फट भी जाए, कहानी भी खत्म हो जाए, लेकिन सर इधर अगर आप जाओगे तो सर दस के दस करोड़ रुपए केवल आपको मिलेगा, आपको मिलेगा। तो कभी भी सर डिफरेंट पाथ चूज करने से घबराइए मत, कभी भी मत घबराइए। जैसे कि अगर देखेंगे प्रकाश पाइप, तो सर आज ये स्टॉक थर्टीन परसेंट दौड़ा है, आज ये स्टॉक थर्टीन परसेंट दौड़ा है सर। तो लोग बोलेंगे हाँ अच्छा कंपनी है, बिल्कुल अच्छा कंपनी है। लेकिन सर मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर यही स्टॉक कल के डेट में अगर मान लेते हैं सिक्सटी परसेंट गिर जाए तो सर मैं आपको बोलूँगा, लोग बोलेंगे ये ख़राब कंपनी है। क्यों? कंपनी क्या ड्रग्स बेचना स्टार्ट कर दी है? क्या कंपनी कोई गलत काम करना स्टार्ट कर दिया है? नहीं, कोई गलत काम नहीं कर रही है कंपनी, बिजनेस है, प्रॉफिट एंड लॉस होता है, बस लोगों का एक ही है सर, एक ही है। क्या लॉजिक, स्टॉक गिरा तो खराब, भागा तो अच्छा। तो देख लीजिए गिरते बाजार में सर ये सारी चीज़ें मैं आपको बता रहा था, साफ साफ बोला था एक शेयर चुपके से पहले खरीद लो, फिर किसी को बताना सर, फिर किसी को बताना। क्यों? क्योंकि सर मैं तो आपको पहले बता ही दे रहा हूँ, बाकी आप अपना देख लीजिए सर, देख लीजिए ध्यान।
बॉर्डर देखा है आपने कभी कभी गांव में देखने को बहुत ज्यादा मिलता है, ठीक है। तो काफी अच्छा रिटर्न निकाल के देगा, समझ रहे हो। गिर रहा है ना, इससे ज्यादा खबर हो ही नहीं सकता, इससे बड़ी खबर तो मुझे लगता नहीं कि कोई बाजार में मतलब होगा किसी भी तरीके से। तो
और आज भी मैं आपको बोल रहा हूँ सर, अगर stockmarketlatestnews में चाहते हो कि दुनिया का सबसे अजूबा खबर देखने को मिल जाए तो सर वो खबर यही रहता है कि Market गिर रहा है, बस बस। इससे बड़ा खबर सर stockmarket में देखने को मिलता नहीं है। इतना समझिए, बहुत आसान चीज़ है सर, मैं आपको बोलूँगा। आप, आप खुद इसको कॉम्प्लेक्स बना देते हो सर। स्टॉक गिर रहा है तो आप डर जाते हो सर, ऐसे कैसे काम चलेगा। कुछ लोग बोलते हैं सर स्टॉक बीस परसेंट गिर गया, मैं क्या करूं सर। बीस तीस परसेंट की गिरावट पे आपको क्या जवाब दिया जा सकता है सर? ये तो बहुत नॉर्मल है stockmarket में, एक दिन के अंदर बीस परसेंट गिर जाता है सर, चीज़ें है कि नहीं है। तो उतना टेंशन लेके चलोगे तो क्या बोल सकते हैं आपको।
ध्यान दो, प्रकाश भाई बहुत छोटी बहुत पिद्दी सी कंपनी है, नन्ही सी प्यारी सी कंपनी है, लेकिन रिटर्न बहुत बड़ा देगा, समझ लो रिटर्न बहुत बड़ा देगा। तो यहाँ पर मैं आपको बोलूंगा गिरते बाजार में ऐसे कंपनी को इग्नोर मत कीजिएगा, ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आपको। कल को ऐसा ना हो कि मुझे ये वीडियो बनाना स्टार्ट हो जाए और पड़ जाए कि भाई मैंने आपको पहले बताया था देख लो करके, अब आपके नाक के नीचे से निकल रहा तो फिर मैं क्या करूँ, हो गया।
सुना आप लोगों ने, रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, कल की डेट में आपके नाक के नीचे से निकल गया तो फिर मत बोलिएगा कि सर आपने पहले नहीं बताया, है कि नहीं सर। साफ साफ मैंने आपको बोला और तब सर ये स्टॉक गिरा हुआ था। और आज देख लीजिए सर डेढ़ सौ रुपये का गिरा हुआ स्टॉक आज थर्टीन थर्टीन परसेंट भाग रहा। तो आज लोगों को सर ये कंपनी पसंद आएगा? बिल्कुल नहीं सर।
अगर आज के डेट में ये कंपनी आपको अच्छा लग रहा है तो आप सीधी बात समझ लीजिए कि सर आप गलत रास्ते पे हो, सीधी बात समझ लीजिए गलत रास्ते पे हो सर। अगर सरकार पेट्रोल का प्राइस बढ़ा देती है या सरकार बोलती है कि अब ज़्यादा टैक्स लूंगा तो लोग बोलते हैं यार सरकार गलत कर रही है। कैसे सरकार अलग गलत कर रही है सर बताइए? मैं तो बोलूँगा सरकार को और टैक्स बढ़ा देना चाहिए, हर चीज़ का प्राइस बढ़ा देना चाहिए। हर का मतलब जितने लोग स्टॉक मार्केट में काम करते हैं सर उनके लिए अगर वो कल के डेट में चावल भी खरीदने जाना तो भी बढ़ा देना चाहिए, डबल कर देना चाहिए प्राइस। क्यों ऐसा क्यों करना चाहिए? मैं चाहता हूं सर कि सभी लोगों के साथ अच्छा हो, मैं क्यों चाहूंगा किसी के साथ बुरा हो सर। सरकार ज़्यादा टैक्स कलेक्ट करेगी, सब कुछ अच्छा करेगी तो सर सब कुछ अच्छा होगा ना। अभी मान लीजिए आप राइस का बोरी खरीदने जा रहे हो, आपको मिल रहा है सर सौ रुपये में। अब लोग बोलेंगे यार सरकार कितना गलत काम कर रही है, सौ रुपये में दे रही है राइस, हम इतने में खरीदेंगे, हम दो सौ में खरीदेंगे। इसलिए मैं चाहता हूँ सरकार हर चीज़ की प्राइस बढ़ा दे। आप लोग बोलेंगे तुम्हारा दिमाग तो ठीक है ना सर, मेरा दिमाग तो ठीक है, आपका दिमाग खराब है। बात समझ में आ रही है ना? सौ रुपए में शेयर मिलता है तो लोग भाव देते हैं, यही स्टॉक पाँच सौ में चला जाएगा तो फिर यहाँ खरीद लेंगे सर। उसी तरीके से सरकार थोड़ी सी प्राइस बढ़ा देगी किसी भी चीज़ में तो लोग सरकार को बोलने लगेंगे सरकार ने ये कर दिया वो कर दिया। सर सरकार ने कितना बढ़ा दिया, थोड़ी सी चीज़ें बढ़ाई है और वही चीज़ घूम फिर के आपके पास ही आ जाता है सर। वेलफेयर के माध्यम से वो चीज़ें आपके पास आ जाता है। सोचो आप डेढ़ सौ रुपये का स्टॉक कहाँ सर, डेढ़ सौ रुपये का स्टॉक वन फिफ्टी में सर। अब ये वन फिफ्टी का स्टॉक लोगों को, जिन लोगों को one five hundred fifty five fifty three rupees में अच्छा लग रहा है, सोचिए मतलब जो प्रोडक्ट वन फिफ्टी में मिलता था अब लोगों को फाइव फिफ्टी में भी अच्छा लग रहा है। तो सर इससे यही पता चलता है ना कि सरकार हमारे साथ गलत कर रही है, सरकार को हर एक चीज़ का प्राइस बढ़ा देना चाहिए उनके लिए जो लोग स्टॉक मार्केट में काम करते हैं, क्योंकि लोगों को वही चीज़ पसंद आती है जो भागे हुए रहते हैं, गिरे हुए चीज़ें तो पसंद नहीं आती है। सरकार अगर कल किसी चीज़ का प्राइस कम कर देगी तो लोगों को ख़राब लगेगा। सर उल्टा क्यों सोचते हो आप लोग, कहीं पर भी, कहीं पर भी, है कि नहीं है? हर चीज़ में सर समझो, हर चीज़ में समझो। और ज़्यादा मैं आपको बोलूँगा सर मतलब गलत रास्ते पर मत जाओ। आज ये स्टॉक आपको 550 में पसंद आ रहा है तो सर 150 में पसंद क्यों नहीं आया था? क्यों? क्योंकि आपको सस्ती चीज़ें पसंद नहीं है। इसका मतलब यही होगा सर, है कि नहीं है? देखिए मैं प्रकाश पाइप के ऊपर दो साल पहले, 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 दो दो साल पहले सर पैसा वीडियो बना बना कर बोलता था सर पैसा छापने की मशीन है, समझो सर हर गिरावट में ये दो शेयर देख सकते हो, रिलायंस को छोड़ 160 का शेयर सर लोग रिलायंस को खरीदते हैं, कोई बात नहीं है, अच्छी बात है, खरीदिए आपकी मर्जी है सर। सभी दो दो साल, दो दो साल, दो दो साल पहले आप जाकर देखिए क्या प्रकाश पाइप के ऊपर मैं एक भी वीडियो बनाता हूँ? नहीं बनाता हूँ सर, और बनाऊंगा भी नहीं। पूछे क्यों? अब तो वो आप तो सर वो जो कंपनी ने जड़ पकड़ लिया है, अब तो सर वो फल देना स्टार्ट कर दिया है सर, अब तो फल देना स्टार्ट कर दिया है सर। तो हो सकता है आप अपने आंगन में पेड़ नहीं लगाए हों तो आपको सर फल तो नहीं मिलेगा, है कि नहीं सर? देख लीजिए यहाँ पर भी बोला था एक शेयर जब तक तोड़ूंगा नहीं तब तक छोड़ूंगा नहीं सर, यहाँ देख सकते हो। और आज कहाँ चला गया सर? ये भी पीपीएल है सर, यहाँ पीएल दिख रहा होगा आपको, ये देख लीजिए पीएल आपको यहाँ पर दिख रहा होगा।
देखिए अब दूसरा वीडियो देखिए सर, मैंने थंबनेल पे साफ साफ लिख रखा है सर, साफ साफ लिख रखा है कि 400-500 तो आप समझ लो इतना परसेंट 4-5 गुना तो आपका पैसा कर ही देगा सर। देख सकते हो साफ साफ लिख रखा है। आप सर वीडियो देखिए थंबनेल वगैरह ये डेट वगैरह आप देख लीजिए। अब सर वीडियो के अंदर भी मैंने यही चीज़ बता रखा है कि सर 4-5 गुना तो आप हो ही जाएगा, टेंशन ना लो।
हे गाइस, देखो यहाँ पर मैं आपको रिस्क लेकर कुछ ऐसे स्टॉक्स बताना चाहता हूँ, कुछ नहीं एक ही स्टॉक बताऊंगा जो आपको काफी अच्छा प्रॉफिट निकाल के देगा। हो सकता है ये आपको 400 से लेकर 500% तक का रिटर्न निकाल के दे, 400 से लेकर 500% तक का रिटर्न है। और गिरते बाजार में ये मैंने आपके लिए बहुत बहुत ही अच्छा स्टॉक ढूंढने की कोशिश की है। देखो नाम थोड़ा अनोखा होगा न, क्यों
सुना आप लोगों ने कितना 4 से 5 गुना सर, इतना स्टॉक कोई माई का लाल है जो आपको बता दे? कोई माई का लाल है सर जो आपको बता दे कि ये स्टॉक 5 गुना हो सकता है सर? कोई नहीं बताएगा आपको। क्यों? क्योंकि सर इस लेवल पर रिसर्च करना पड़ता है सर। मैं खुद ही, मुझे 3 महीने 6 महीने लग जाते हैं चीज़ों को ढूंढने करने में, लेकिन जब मिलता है ना सर तो इतना मतलब सर उस कंपनी का जड़ पकड़ता हूँ, इतना जड़ पकड़ता हूँ सर, ये थंबनेल पर भी लिखा, वीडियो के अंदर भी बताया, और ये भी बोला गिरते बाजार में बता रहा हूँ, भागते बाजार में तो सर कुत्ते की तरह गधे भी भौंक देंगे, आपको पता ही नहीं चलेगा। मतलब कहने का मतलब है सर घोड़े के भीड़ में, समझ रहे हो ना, घोड़े के रेस में गधे भी दौड़ जाएंगे तो आपको पता नहीं चल पाएगा सर भागते बाजार में। लेकिन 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 जब बाजार गिर रहा हो तो आपको पता चल जाएगा सर कि कौन दौड़ रहा है और कौन नहीं दौड़ रहा है करके। आप देखिए कंपनी का नाम मैं आपको दिखा देता हूँ ताकि आपके पसीने छूट जाए, ध्यान से देखिए।
निकाल के दे सकता। चुका आप देख रहे हो बहुत सारे स्टॉक जो है विप्रो जैसे स्टॉक 30% अभी गिरावट में देखने को मिला, इन्फोसिस सारे स्टॉक चकना शुरू है, लेकिन मुझे लग रहा है ये स्टॉक आपका टाइम बदल सकता है, ये स्टॉक आपको कुछ बड़ा प्रॉफिट निकाल के दे सकता है और ये स्टॉक आपका बुरा टाइम को अच्छे टाइम में भी बदल सकता है। मतलब आप सोच समझ, तो मैं यहाँ पर आपको पूरा इशारा देने की कोशिश कर रहा हूँ, बाकी मैं पूरा खोल के बोल नहीं सकता। बहुत सारे
आपका पूरी तरीके से मैं सर कितना खुल के बोलूँ मैं आपको, हाँ कितना खुलकर बोलूँ सर मैं आपको। थंबनेल पर लिख रखा है, बोल भी दिया, तो यहाँ पर हर चीज़ बोल रहा हूँ, विप्रो ये वो वो जब आपकी ज़िंदगी बदल सकता है, आपके बुरे वक्त को भी अच्छे वक्त में बदल के रख देगा। और लोग बोलेंगे सर आपने 10 बताया, 10 में से एक चल गए तो हो गया सर, 10 नहीं बताया, यहाँ पर एक ही बताया। इसलिए वीडियो के अंदर भी मैंने बोला बहुत नहीं बताऊँगा, केवल एक ही बताऊँगा। और आज और आज सर 100 रुपये का शेयर 400 रुपये को टच करने जा रहा है। और आज ही सर इसने 10% का धमाका दिखाया है, केवल आज ही सर इसने 10% का धमाका दिखाया है सर। अब तो वो गाना गाना ही चाहिए सर, मेरे देश की धरती उगले, है कि नहीं सर? ये गाना तो बहुत ही फेमस है और कल 15 अगस्त है, ऐसा गाना ही चलेगा, मेरे देश की धरती सोना उगले उगले हीरे मोती मेरे देश की धरती, है कि नहीं सर? तो उगलना लगे, उगलने लगा ना सर ये, है कि नहीं? सोना हीरे मोती सब उगलने लगा ना ये। तो यही चीज़ होती है सर जब आप चीज़ों को रिसर्च करके ढूंढते हो सर। और ढूंढा तो इसको और भी पहले था सर, 70 रुपये के आजू बाजू मैंने इसको ढूंढा था, तब से देख लो। और नीचे से जिसने भी ख़रीदा वो तो सर और माला माल हो गया, पैसा 10 गुना सर, कोई बेईमानी नहीं, पैसा 12-13 गुना हो चुका है। तो अब पता चला कि गिरावट अच्छी चीज़ होती है सर। अब पता चला, समझो कि सर जब ये चीज़ नीचे होती है तो आप उसको ख़राब क्यों बोलते हो? हम्म? जब वही चीज़ आपको ऊपर चली जाती है तो आपको अच्छा लगने लगता है। सरकार किसी चीज़ के प्राइस बढ़ा देती है तो आपको ख़राब लगता है, तो स्टॉक भाग जाता है तो आपको ख़राब लगना चाहिए ना सर, है कि नहीं है?
समझो। और सर मैं एक बात और बता देना चाहता हूँ, ये कंपनी इतनी ताकतवर है, इतनी ताकतवर है, इतनी ताकतवर है कि सर अभी तो समझ लो कि सर इसका ट्रेलर देखे हैं आप लोग, अभी तक आप लोगों ने तो केवल ट्रेलर देखा है सर, पिक्चर अभी बाकी है, समझ लीजिए पिक्चर अभी बाकी है सर। क्यों? क्योंकि कंपनी बहुत मजबूत है सर, बहुत का मतलब बहुत ही मजबूत है सर। क्या बोलूँ मैं आपको, इससे ज़्यादा खुल के तो नहीं बोल सकता, है कि नहीं। कई बार तो वीडियो बना रखा हूँ ऑलरेडी। जब सर ये लगभग मैं आपको बोलूँगा जब सेवेंटी रुपीज़ के आजू बाजू, हंड्रेड रुपीज़ के आजू बाजू था, तो लगभग मैंने अठारह वीडियो बना रखे हैं। कितने? एटीन वीडियोज़ बना रखे हैं सर। इशारा तो मैं आपको बहुत पहले से ही दे रहा हूँ, और जिस तरीके से तीन चार गुना बोला था तो बस आपकी आंखों के सामने है। अब पता चला सर कि ये advance learning course, advance learning classes में क्यों लेने के लिए बोल रहा हूँ, फ़ायदा आपका ही है। आज नहीं मानोगे मुझे पता है, लेकिन आने वाले दिनों के बाद जब आप पछताना स्टार्ट करोगे तब मानना पड़ेगा सर, तब मानना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आज किसी स्टॉक मान लेते हैं, आज कोई स्टॉक पचास परसेंट गिरा हुआ है, आप सर इसको भाव दोगे, आप इसको भाव दोगे, लेकिन जब यही स्टॉक कल के डेट में पाँच सौ रुपये चला जाएगा तो सर जब कंपनी अपना भाव बढ़ाएगी ना तो सर उस टाइम केवल एक ही रास्ता बचता है, वो है सर पछताने का, रिग्रेट करने का सर, अदर कोई रास्ता बचता ही नहीं है सर वहाँ पर। तो इसी तरीके से अभी ये सारी चीज़ें मैं आपको सिखाने वाला हूँ, बताने वाला हूँ एडवांस लर्निंग क्लास में, एडवांस लर्निंग कोर्स में सर। और ये पेड ही नहीं, बहुत महंगा है सर। ये केवल उनके लिए है जो अपने अंदर, जिनकी आत्मा बोलती है कि मैं stockmarket में काम करना चाहता हूँ सर और मैं पूरी गहराई से सीखना चाहता हूँ, ये उनके लिए है सर। और ये बहुत महंगा भी है। इस महीने मैं प्राइस इंक्रीज़ नहीं करूंगा क्योंकि फिफ्टीन अगस्त है, इस वजह से अगले महीने में सर प्राइस इंक्रीज़ हो जाएगा, फिर बाद में मत बोलिएगा कि प्राइस बढ़ा दिया गया। इन्वेस्टमेंट की दुनिया के सर पूरी निचोड़ चीज़ें मैं आपको सिखा दूंगा, अपने पैरों पे खड़ा हो जाओगे सर। और ये डिंगे नहीं हाँक रहा हूँ सर, करके दिखाया हूँ, उसके बाद मैं आपको बोल रहा हूँ। और स्टॉक भागने से पहले बोला हूँ सर, तब जाके ये सारी चीज़ें आपको सिखाने वाला हूँ सर।